Hello everyone, again welcome to my YouTube channel TVL coaching. इस वीडियो में हम टेंथ क्लास से रिलेटेड कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का अध्ययन करेंगे जो उत्सर्जन बायोलॉजी के चैप्टर से लिया गया है, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट सवाल इसमें है जो उत्सर्जन पार्ट से रिलेटेड है। यह वीडियो मैट्रिक के एग्जाम के लिए भी काफ़ी अनिवार्य है तथा Bihar polytechnic paramedical entrance exam के लिए भी काफ़ी अनिवार्य है। इस वीडियो को शुरू करते हैं तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। पहला सवाल है, निम्नलिखित में कौन एमिनो अम्ल के विखंडन से बनता है? सवाल है एमिनो अम्ल के विखंडन से क्या बनता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा अमोनिया, जिसको हम एन एच थ्री भी कहते हैं। एन एच थ्री की प्राप्ति होती है। सेकंड क्वेश्चन है, यदि किसी कारण से किसी मनुष्य का एक किडनी, जिसको हम वृक्क भी कहते हैं, कार्य करना बंद कर दे, मतलब खराब हो जाए, तो इसका परिणाम क्या होगा? तो हम दूसरे किडनी से भी उत्सर्जन कर सकते हैं। यानी कहने का मतलब यह कि यदि हमारे शरीर में एक किडनी खराब हो जाएगी तो हम दूसरे किडनी से काम चला सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, वृक्क किस प्रक्रम का हिस्सा है? किडनी जो है किस जैव प्रक्रम का हिस्सा है? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा उत्सर्जन, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि किडनी द्वारा उत्सर्जन नामक प्रक्रिया संभव होती है, ना कि श्वसन, परिवहन, पोषण। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, रेजिन किस पौधे का उत्सर्जी पदार्थ है? तो रेजिन जो है चीर नामक पौधे का उत्सर्जी पदार्थ है। अगला प्रश्न है, पादप अपशिष्ट संचित रहते हैं, मतलब पेड़ पौधों में जो अपशिष्ट होते हैं, उत्सर्जी पदार्थ होते हैं, वे कहाँ होते हैं? तो वे पत्ती में, छाल में, कोशिकीय रिक्तिकाओं में, इनमें सभी जो होगा हमारा राइट ऑप्शन होगा। तो दस क्लास के बायोलॉजी में पाठ खत्म होने के बाद भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और पूरा बुक के लास्ट भी चैप्टर बाय चैप्टर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो हम पाठ के अनुसार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो देख लिए, अब लास्ट में जो इस पार्ट से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया हुआ है अब हम उसको देखेंगे। देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन उसमें क्या पूछ रहा है। तो सवाल है, उत्सर्जी पदार्थ का शरीर से निष्कासन क्यों जरूरी है? बेकार पदार्थ का हमारे शरीर से निष्कासन क्यों जरूरी है? तो इसका राइट ऑप्शन इनमें सभी होगा, क्योंकि उत्सर्जित पदार्थ हानिकारक भी होते हैं, जहरीले भी होते हैं और ये हमारे लिए ज़रूरी नहीं होते, इसलिए इनमें सभी जो होगा हमारा राइट ऑप्शन होगा। सेकंड क्वेश्चन है, <clears throat> सामान्यतः उत्सर्जन एवं जल संतुलन क्रियाएं संपादित होती है। तो याद रखना है, हमारे शरीर में उत्सर्जन और जल संतुलन की जो क्रियाएं होती है वे दोनों क्रियाएं साथ साथ होती है। अगला प्रश्न है, प्रोटीन तथा एमिनो अम्ल के विखंडन के बाद किसका निर्माण होता है? तो जब हमारे शरीर में प्रोटीन एवं एमिनो अम्ल का जब विखंडन होता है तो उसके बाद हमारे शरीर में इनमें सभी की उत्पत्ति होती है, मतलब अमोनिया की भी उत्पत्ति होती है, यूरिया की भी और यूरिक अम्ल की भी, याद रखना है। अगला प्रश्न है, स्थलीय जंतुओं में सामान्यतः नाइट्रोजनी पदार्थों का जो शरीर से निष्कासन होता है किस रूप में होता है? तो जितने भी स्थलीय मतलब जमीन पर रहने वाले जीव है, जैसे हम भी आ जाएंगे, तो हम सभी के शरीर में जो नाइट्रोजनी पदार्थ का यानी नाइट्रोजन का जो शरीर से निष्कासन होता है वह किस रूप में होता है? तो याद रखना है यूरिया के रूप में इसका निष्कासन होता है। और यह किस तरह हमारे शरीर से बाहर निकलता है? तो मूत्र के रूप में, पेशाब के रूप में निकलता है। अगला प्रश्न है, किन जीवों में नाइट्रोजनी पदार्थों का निष्कासन यूरिक अम्ल के रूप में होता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ग, मतलब रेप्टिलिया वर्ग भी सही होगा और एविज भी सही होगा। रेप्टिलिया वर्ग में रेंगने वाले जीव आते हैं और एविज वर्ग में पक्षी आते हैं। अगला प्रश्न है, जीवों के शरीर में उपापचयी क्रियाओं के बाद उत्पन्न अपशिष्ट पदार्थों का शरीर से बाहर निकलना क्या कहलाता है? तो शरीर से बाहर निकल निकलना जो है वह उत्सर्जन कहलाता है। मतलब उत्सर्जन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके कारण हमारे शरीर से हानिकारक पदार्थ बाहर निकलता है। अगला प्रश्न है, वृक्क का भीतरी नतोदर सतह क्या कहलाता है? तो हमारे शरीर में जो किडनी है और किडनी के भीतरी नतोदर सतह जो है उसको हम उसको हम हाइलम कहते हैं, याद रखना है। अगला प्रश्न है, वृक्क की रचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई क्या है? जिस तरह हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई कोशिका है, उसी तरह किडनी की क्रियात्मक इकाई क्या है? तो याद रखना है किडनी की क्रियात्मक इकाई नेफ्रॉन है। हमारे फेफड़ा का क्रियात्मक इकाई क्या है? तो वायु कोश है। हमारी किडनी की क्रियात्मक इकाई क्या है? तो नेफ्रॉन है। और हमारे शरीर की क्रियात्मक इकाई क्या है? तो कोशिका है। तीनों बात याद रखना है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, नेफ्रॉन के किस भाग में ग्लोमेरुलस अवस्थित होता है? तो नेफ्रॉन के किस भाग में ग्लोमेरुलर अवस्थित होता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, इसका राइट ऑप्शन होगा बोमेन संपुट में यह स्थित होता है। अगला सवाल है, इनमें कौन सीधे मूत्रवाहिनी से जुड़ा होता है? इनमें से कौन डायरेक्टली मूत्रवाहिनी से जुड़ा होता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सामान्य संग्राहक नली जो होता है यह डायरेक्ट रूप से मूत्रवाहिनी से जुड़ा होता है। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सवाल है, मूत्र का पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? जिस तरह हीमोग्लोबिन के कारण खून लाल होता है, क्लोरोफिल के कारण पत्ती हरी होती है, ठीक उसी तरह ठीक उसी तरह यूरोक्रोम के कारण मूत्र का रंग पीला होता है। इस बात को आपको याद रखना पड़ेगा कि यूरोक्रोम नामक रसायन के कारण ही मूत्र का रंग पीला होता है। <clears throat> अगला प्रश्न है, डायलिसिस मशीन किस तरह का कार्य करती है? तो इसको हम हीमोडायलिसिस मशीन भी कह सकते हैं। तो डायलिसिस जो मशीन होती है वह कृत्रिम किडनी के काम करती है, मतलब बनावटी किडनी है, मतलब मनुष्य ने अपने अपने से ही बनावटी किडनी बनाया है। जब किडनी खराब हो जाएगी तो इस किडनी के आधार पर भी जीव जीवित रह सकता है। अगला प्रश्न है, मानव मूत्र तंत्र के दिए गए चित्र में चिन्हित भाग जो है उसका नाम क्या है? तो जो इसी को चिन्हित किया गया है, यह मूत्र तंत्र है और इसका नाम बताना है, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है सीसन। क्या नाम है? इसको हम सीसन भी कह सकते हैं या इसको हम मूत्राशय भी कह सकते हैं। इसको क्या बोलेंगे? सीसन या मूत्राशय इसको। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में किडनी मतलब वृक्क किस स्थान पर अवस्थित होता है? तो याद रखना है, उदर गुहा के पीछे वाले तल पर केशुरुक कंड दंड के दोनों ओर स्थित होता है। याद रखना, ऑप्शन के अनुसार हम टिक करेंगे। याद रखना है, किडनी जो होता है उदर गुहा के पृष्ठतलीय पर कशेरुक दंड के दोनों ओर स्थित होता है। मतलब हम इसको हम उदर गुहा में भी स्थित रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, मूत्रवाहिनी किडनी के किस भाग में बाहर निकलता है? मूत्रवाहिनी जो है किडनी के किस भाग से बाहर निकलता है? तो इसका सही आंसर होगा हाइलम। मूत्रवाहिनी किडनी के हाइलम भाग से बाहर निकलता है। अगला प्रश्न है, मानव उत्सर्जन तंत्र का कौन सा भाग शरीर से सीधे बाहर खुलता है? तो इसका सही आंसर होगा मूत्र मार्ग जो है यही बाहर खुलता है। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, वृक्क बाहर से संयोजी ऊतक तथा अरेखित पेशियों से बना जिस रचना से घिरा होता है उस रचना को हम क्या कहेंगे? तो उस रचना को हम कैप्सूल कहेंगे। याद रखना है, किडनी के ऊपर जो त, जो त्वचा होती है उसको हम क्या बोलेंगे? कैप्सूल बोलेंगे। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, प्रत्येक मानव वृक्क में नेफ्रॉन की संख्या कितनी होती है? मतलब मनुष्य की जो किडनी होती है उस किडनी में नेफ्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो इसका सही आंसर होगा लगभग दस लाख। कितना होती है? लगभग दस लाख। अगला प्रश्न है, प्रत्येक नेफ्रॉन में स्थित एक प्याले जैसी रचना होती है, उस प्याले जैसी रचना को हम क्या नाम देंगे? तो उसको हम बोमेन संपुट बोलेंगे। याद रखिएगा, नेफ्रॉन में स्थित एक प्याले जैसी रचना होती है जिसको हम बोमेन संपुट कहते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें कौन साधारणतः मानव मूत्र में उपस्थित नहीं होता है? मतलब इनमें से कौन मनुष्य के मूत्र में पेशाब में नहीं होता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा सोडियम नाइट्रेट नहीं होता है, बाकी ये तीनों होता है। जल भी होता है, यूरिया भी होता है, सोडियम क्लोराइड भी होता है, सोडियम नाइट्राइट के अलावा सारे होते हैं तीनों में से, चारों में से। अगला प्रश्न है, मानव मूत्र में सामान्यतः यूरिया की परसेंटेज जो होती है वो कितनी होती है? मतलब मनुष्य के जो पेशाब होता है, मूत्र होता है, उसमें कितना परसेंट यूरिया होता है? तो लगभग दो ही परसेंट यूरिया होता है मनुष्य के मूत्र में। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सवाल है, मशीन द्वारा रक्त का शुद्धिकरण की प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे? तो इसको हम बोलेंगे हीमोडायलिसिस। याद रखना है, इसको हम कृत्रिम वृक्क भी कहते हैं, बनावटी किडनी जिसको मनुष्य ने बनाया है। अगला सवाल है, पौधों में गैसों मतलब CO2 एवं O2 का जो निष्कासन होता है वो कहाँ से होता है? तो इसका राइट ऑप्शन ग होगा, वातरंध्र द्वारा भी होता है और रंध्र द्वारा भी होता है। अगला सवाल है, पौधों में गैसों के निष्कासन के लिए किस क्रिया का उपयोग होता है? तो पौधों में गैसों के निष्कासन के लिए जो क्रिया होती है उस क्रिया को हम विसरण कहेंगे। अगला सवाल है, रेजिन एवं गोंद कहाँ संचित रहते हैं? तो रेजिन और गोंद जो होते हैं वे पुराने जाइलम में संचित होते हैं। जब उसका हम तना काटते हैं तो वे बाहर निकलते हैं। अगला प्रश्न है, पौधों में पाए जाने वाला गाढ़ा एवं दूधिया उत्सर्जित तरल पदार्थ को हम क्या कहेंगे? तो उसको हम लेटेक्स कहते हैं। जो पीला कनेर होता है उस कनेर के फूल में भी सफ़ेद रंग का पीला रसायन निकलता है जिसको हम लेटेक्स कहते हैं, या, या यह महुआ के पेड़ से भी निकलता है। लास्ट सवाल है इस चैप्टर का, लेटेक्स सामान्यतः कहाँ पाया जाता है? तो लेटेक्स जो होता है वह सभी भागों में पाया जाता है, मतलब पीला कनेर में भी होता है, बरगद में भी होता है और पीपल में भी होता है। इस तरह उत्सर्जन पाठ का पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन खत्म हुआ। दस क्लास का आगे वाला पाठ है नियंत्रण और समन्वय, यानी रोकथाम और जारी रखना। इस पाठ का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप इस वीडियो को देख सकेंगे। तो इस तरह हम अगले वीडियो में मिलेंगे। अब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद,
जय भारत, जय हिंद, जय भारत।